हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स जो आपको मिलते हैं सिर्फ साढ़े आठ हज़ार में। तो अगर आप एक मोबाइल ख़रीदने की सोच रहे हैं, आपका बजट है आठ हज़ार के आसपास, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो इस वीडियो में मैं करूंगा इन दोनों मोबाइल्स का कंपैरिजन और आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपकी ज़रूरत के हिसाब से सबसे बढ़िया कौन सा रहेगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं रियलमी की तरफ से आने वाले C1 के बारे में। ये 2019 में लॉन्च हुआ है, ये आपको मिल जाएगा साढ़े आठ हज़ार रुपये में ऑनलाइन। बाकी जैसे ही आप इसको अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले इसमें मिनी बॉक्स रखा हुआ मिल जाता है इस तरीके से, जिसके अंदर की तरफ आपको लगा हुआ मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल और इसके अंदर की तरफ आपको रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। तो इस तरह के यूज़र मैनुअल आपको मिल जाते हैं इस मोबाइल के साथ। बाकी एक मिल जाता है सिंपल सा ट्रांसपेरेंट बैक कवर। ये चीज़ अच्छी है, इस मोबाइल के साथ आपको कवर मिलता है, लेकिन एयरफोन्स आपको नहीं मिलते हैं। बाकी इसके बाद देख लेते हैं, इसी के ठीक नीचे आपको रखा हुआ मिल जाता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिल जाती है एक डेटा केबल। डेटा केबल की क्वालिटी बहुत बढ़िया है, इसकी लेंथ भी काफ़ी अच्छी है और USB to micro USB cable आपको इस मोबाइल के साथ मिलती है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है एक चार्जर वाइट कलर के अंदर, काफ़ी बड़ा सा चार्जर आपको मिल जाता है और रेट के हिसाब से इसकी क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। स्पेसिफिकेशंस मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव what one ampere का। तो ये मुझे थोड़ी सी कमी लगी इस मोबाइल में। साढ़े आठ हज़ार के हिसाब से अगर फाइव what to ampere का आउटपुट का चार्जर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो ये सारा सामान तो आपको मिलता है Realme C1 में साढ़े आठ हज़ार में। चलिए देखते हैं अगर आप आठ हज़ार रुपये खर्च करते हैं तो Vivo Y91i के अंदर आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप इसको अनबॉक्स करते हैं, इसमें भी सबसे पहले आपको रखा हुआ मिल जाता है एक मिनी बॉक्स, जिसके अंदर की तरफ आपको रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से आपको यूज़र मैनुअल मिलते हैं। बाकी इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है कवर, सिंपल सा ही कवर मिलता है। ये चीज़ अच्छी है, दोनों ही मोबाइल्स के साथ आपको कवर मिलता है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिल जाता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। इसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इसके बाद देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। डेटा केबल की लेंथ काफ़ी अच्छी है और क्वालिटी इसकी आपको नॉर्मल मिल जाती है। अगर हम दोनों मोबाइल्स की डेटा केबल देखें तो ज़्यादा बढ़िया डेटा केबल आपको Realme C1 के साथ मिलती है। इसके बाद आपको मिल जाता है चार्जर वाइट कलर के अंदर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव what one ampere का ही। तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एक जैसा ही चार्जर मिलता है, लेकिन क्वालिटी में देखा जाए तो ज़्यादा बढ़िया चार्जर आपको Realme C1 के साथ मिलता है। तो ये सारा सामान आपको मिल जाता है इन दोनों मोबाइल्स में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो ज़्यादा बढ़िया सामान आपको Realme C1 में मिलता है, क्योंकि उसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिल जाता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक। डिज़ाइन इन दोनों ही मोबाइल्स के बहुत बढ़िया मिल जाते हैं। इन दोनों ही मोबाइल्स के बैक पैनल पे आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन कैसे लग रही है। दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं डिज़ाइन के अंदर, लेकिन ज़्यादा बढ़िया है वीवो का मोबाइल, क्योंकि Realme C1 के बैक पैनल पे स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाते हैं। तो डिज़ाइन में ज़्यादा बढ़िया है वीवो का मोबाइल। बाकी बात करें कैमरे के बारे में तो वीवो में आपको पीछे की तरफ एक ही कैमरा मिलता है तेरह मेगापिक्सल का, इसमें आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का।
C1 के अंदर आपको पीछे दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा है दो मेगापिक्सल का। इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है पाँच मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है वीवो में और बैक कैमरा ज़्यादा बढ़िया मिलता है Realme C1 के अंदर। तो ये है इन दोनों मोबाइल्स का कंप्लीट डिज़ाइन। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा किसका डिज़ाइन आपको ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी बात करें डिस्प्ले के बारे में तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है डिस्प्ले 6.2 इंचेस की। डिस्प्ले साइज़ में तो ये दोनों ही मोबाइल्स आपको बहुत बढ़िया मिलते हैं, क्योंकि छः इंच से ज़्यादा ही डिस्प्ले साइज़ आपको दोनों मोबाइल्स में मिल जाता है। लेकिन आपको थोड़ी सी बड़ी नॉच देखने को मिलती है Realme C1 के डिस्प्ले में और एक छोटी नॉच देखने को मिलती है वीवो के डिस्प्ले में। बाकी यूज़र इंटरफेस आप देख सकते हैं, आपको दोनों ही मोबाइल्स में स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया लग रहा है वीवो का Realme C1 से। बाकी इन दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले के अंदर मैं आपको कलर्स भी दिखा देता हूँ करीब से किस मोबाइल की डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो साइज़ के अंदर दोनों डिस्प्ले अच्छी हैं, लेकिन कलर्स के अंदर आप देख सकते हैं वीवो की डिस्प्ले के कलर ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं Realme C1 से। बाकी एजिस बेजल्स तो इन दोनों ही डिस्प्ले के अंदर आपको काफ़ी कम मिलते हैं, लेकिन वीवो के अंदर आपको देखने को मिल जाती है एक छोटी नॉच, तो इस वजह से ज़्यादा बढ़िया लग रही है वीवो की डिस्प्ले। तो डिस्प्ले के अंदर ज़्यादा बढ़िया है वीवो का मोबाइल। बाकी इस तरफ से आप देखेंगे तो आपको सिम की ट्रे मिल जाती है और एक अच्छी चीज़ यह है इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीन चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। वीवो के अंदर आपको चारों तरफ से आप देख सकते हैं काफ़ी शाइनी डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। बाकी वीवो के अंदर 8000 में आपको मिलती है दो जीबी की रैम और सोलह जीबी की इंटरनल स्टोरेज, और Realme C1 में साढ़े आठ हज़ार में आपको मिलती है तीन जीबी की रैम और बत्तीस जीबी की इंटरनल स्टोरेज। तो रेट में तो सिर्फ पाँच सौ रुपये का फ़र्क है, लेकिन इंटरनल स्टोरेज और रैम आपको ज़्यादा मिलती है Realme C1 में, तो ये चीज़ ज़्यादा अच्छा है C1 के अंदर। बाकी सोलह जी बी में से तकरीबन साढ़े आठ जी बी आपको फ्री मिलती है वीवो में और C1 के अंदर आपको मिलती है साढ़े इक्कीस जी बी के आसपास। तो इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है Realme C1, इसके अंदर आपको ज़्यादा इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। बाकी इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है एंड्रॉइड का ओरियो वर्जन ओरियो 8.1। बाकी यूज़र इंटरफेस में आपको दिखा देता हूँ, Realme C1 के अंदर एक कमी है, आपको यूज़र इंटरफेस में प्रॉपर तरीके से रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ वीवो के अंदर मिल जाती हैं, लेकिन Realme C1 में ये छोटे-छोटे आइकन देखने को मिलते हैं। तो इस चीज़ में ज़्यादा बढ़िया है वीवो का मोबाइल, यूज़र इंटरफेस इस मोबाइल के अंदर ज़्यादा बढ़िया है। बाकी बात करें प्रोसेसर के बारे में तो वीवो के अंदर आपको मिलता है मीडिया tech का पी ट्वेंटी टू प्रोसेसर और Realme C1 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन का फोर फिफ्टी प्रोसेसर। रेट के हिसाब से इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको नॉर्मल ही प्रोसेसर मिलते हैं। प्रोसेसर के अंदर इतना ज़्यादा खास फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलता। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका इतना ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बाकी हल्का सा ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर आपको मिलता है Realme C1 के अंदर वीवो से। बात करें बैटरी के बारे में तो बैटरी तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बहुत बढ़िया मिलती है। वीवो के अंदर आपको मिलती है चार हज़ार तीस एम एच की बैटरी और C1 के अंदर आपको मिलती है बयालीस सौ तीस एम एच की बैटरी। बैटरी बैकअप इन दोनों ही मोबाइल्स का बहुत बढ़िया है, एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाता है। तो बैटरी के मामले में ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत बढ़िया हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं वीवो के अंदर और Realme C1 में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं।
देखिए, सबसे पहले मैटर करता है कि आपको वीवो के ऊपर ज़्यादा भरोसा है या फिर रियलमी के ऊपर ज़्यादा भरोसा है। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत कौन सी है। अगर आपकी मेन ज़रूरत है कैमरे की, आपको कैमरा ज़्यादा अच्छा चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया रहेगा आपके लिए Realme C1, क्योंकि इसके अंदर आपको दो कैमरे मिल जाते हैं। तो कैमरे के मामले में Realme C1 आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा, आप Realme C1 लीजिएगा। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है बैटरी की, तो आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। दोनों ही मोबाइल्स में आपको काफ़ी बढ़िया बैटरी बैकअप मिल जाता है। बाकी कमी यही है इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको चार्जर काफ़ी स्लो मिलता है, तो चार्जिंग के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, दो घंटे के आसपास आराम से टाइम लग जाएगा इन दोनों मोबाइल्स को चार्ज करने में, तो ये थोड़ी सी कमी है। बाकी इन दोनों मोबाइल्स में अगर आपकी मेन ज़रूरत है डिज़ाइन की, तो मैं आपसे कहूँगा आप वीवो लीजिएगा, क्योंकि इसके बैक पैनल पर स्क्रैचेस कम आएंगे। Realme C1 के बैक पैनल पर स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाते हैं, तो इस मामले में वीवो का मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है, आप वीवो लीजिएगा। अगर आपकी मेन ज़रूरत है डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको साइज़ में तो बढ़िया मिल जाती हैं, लेकिन नॉच जो ज़्यादा अच्छी लग रही है वो वीवो की लग रही है। इसके अंदर आपको एक छोटी नॉच मिल जाती है, कलर्स भी इसकी डिस्प्ले के ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं, तो डिस्प्ले के मामले में ज़्यादा बढ़िया रहेगा आपके लिए वीवो, आप वीवो लीजिएगा। बाकी इंटरनल स्टोरेज आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये के फ़र्क में ही आपको ज़्यादा मिल जाती है और रैम भी ज़्यादा मिल जाती है C1 के अंदर, तो इस चीज़ में Realme C1 ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको इंटरनल स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो आप Realme C1 लीजिएगा। तो हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं। बस मैटर ये करता है कि आपकी ज़रूरत किस चीज़ की है, आपको किसके ऊपर ज़्यादा भरोसा है। कमियां तो इन दोनों ही मोबाइल्स में आपको देखने को मिल जाती हैं, कुछ कमियां वीवो के अंदर भी हैं, कुछ कमियां C1 के अंदर भी हैं। कमी सबसे बड़ी ये है इन दोनों मोबाइल्स में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है, तो ये कमी आपको इन दोनों ही मोबाइल्स में देखने को मिल जाती हैं। तो हर एक चीज़ के हिसाब से ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत अच्छे हैं। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कौन सा मोबाइल आपको ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।